Ladies and gentleman, 47th module में हम डिस्कस करेंगे Weber view on charismatic authority. हमने लास्टली डिस्कस किया था कि ट्रेडिशनल अथॉरिटी क्या होती है, वो क्लियर हो गया। अब Charismatic Authority के ऊपर देखते हैं कि डिफाइन होता है power legitimised by the exceptional, unusual, extraordinary personal ability which inspire devotion and obedience. अब यहाँ पे दो बड़े इंपॉर्टेंट लफ्ज आ गए। मैंने जैसे आपको कहा करिश्मेटिक को समझिए, करिश्मेटिक अक्सर बोला जाता है। पाकिस्तान के सिनेरियो में हमने बहुत सारे लीडर्स को करिश्मेटिक लीडर में कहा, आप एक दो लीडर्स के बारे में कहा जाता है कि बहुत करिश्मेटिक लीडर थे और लोग बड़े बड़े डिसीजंस उनके नाम पे दे दिए करते थे। ये करिश्मा होता क्या है? अच्छा, आमतौर पे इसी करिश्मा को आ, आपकी जो हॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ के साथ, आ, जो आपकी बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ के साथ, आपकी बाकी जो फिल्म मेकिंग की सेलिब्रिटी के साथ, फिल्म इंडस्ट्री की सेलिब्रिटीज़ के साथ, स्पोर्ट्स के साथ, आपके जो फुटबॉलर्स हैं वो आपके बहुत बड़े करिश्मेटिक प्लेयर्स होते हैं। अच्छा, क्या वो लीडर भी होते हैं? इन्फ्लुएंसर तो होते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने देखा होगा कि मीडिया के अंदर कोई भी सेलिब्रिटी अगर कोई चीज़ इस्तेमाल कर ले, कोई प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट की एफिलिएशन उसके साथ होना यानी आपकी सेल्स का बूस्ट होना लिख दिया जाता है। इसी तरीके से आपने देखा होगा कि आमतौर पे बेवरेजेस के साथ बहुत सारी एसोसिएशंस होती हैं स्पोर्ट्स की, यानी एनर्जी ड्रिंक्स के साथ आपकी जो है फुटबॉलर्स की एनर्जी को एसोसिएट किया जाता है। ये एक किस्म का करिश्मा है। दूसरा पॉलिटिकल करिश्मा अलग है। इसी तरीके से एंटरप्रेन्योर के अंदर आप स्टीव जॉब्स, जिसको नो डाउट एक करिश्मेटिक मानते हैं, चार दफ़ा सीईओशिप से हटा दिए गए, लेकिन फिर एक ज़रूरत पड़ती थी और वो कहते थे now ladies and gentleman, I come up with a new idea which is iPod. अच्छा, अब एक नया, वो हर दफ़ा एक नए प्रोडक्ट के साथ आते थे, एक नई इनोवेशन के साथ आते थे, एक नया ख्याल के साथ आते थे। सो वो करिश्मेटिक लीडरशिप उनको कहाँ ले गई? अच्छा, अब ये कहते हैं कि डिवोशन और ओबीडियंस फॉलोअर्स के अंदर करिश्मेटिक लीडर अपने आप के तौर पे ये कहते हैं कि हम वो किसी को गुलाम नहीं बनाना चाहते, डिवोश, लेकिन जो उनके डिवोटीज हैं वो उनके लिए मरने को तैयार हो जाते हैं और उनकी ओबीडियंस जो है वो ये होती है कि जब वो आते हैं तो उसके लिए वो सब कुछ जो है वो निहाल कर देते हैं। यही करिश्मेटिक लीडरशिप जो है वो हम अगर इसकी बहुत अच्छी एग्जाम्पल देखें तो हम अपने दीन में देख सकते हैं।
आका अलैहिस्सलाम एक नबी थे, लेकिन नबी होने के साथ एक क्रिज्मेटिक लीडरशिप के तौर पे अगर आप देखें तो उनके फॉलोअर्स जो थे वो उनके लिए जान देने के लिए कुर्बान हो जाते थे। आपने ये देखा कि जो दुश्मन थे वो भी उनके कन्वर्ट हुए। ऐसा ऐसा दुश्मन जिसने जंग हराई और बाद में खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला की तरह कन्वर्ट हुए, ये वही हैं जिन्होंने हुजूर के दंदान शहीद किए और वही जो हैं वो सैफुल्लाह का लक़ब पाते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला उनके लिए तलवार चलाते हैं, उनकी गर्दन पे तलवार रखते हैं, और लेकिन वही बाद में कन्वर्जेंस लेते हैं और आपके सबसे बड़े इस्लाम के बहुत बड़े ताकतवर खुलफा में से आ जाते हैं। इसी तरीके से आप देखते हैं कि वो क्रिज्मेटिक लीडरशिप जो है वो डिवोटीज़ में कन्वर्ट हो जाती है। और आपने देखा होगा कि फ़िदा का उम्मी व अबी या रसूल अल्लाह, यानी हम अपना सारा कुछ फ़िदा कर देते हैं। अच्छा, एक इसार और कुर्बानी का मामला जब आप देखते हैं मसावात के अंदर होता है, तो उसमें कहते हैं कि किसी के अंदर, किसी के पास दो घर हैं तो कहा एक घर अपने भाई को दे दो, किसी का दो ऊँट हैं तो कहा एक ऊँट अपने भाई को दे दो, सो एंड सो फोर्थ, हर चीज़ के लिए आधा आधा आपने बांट दिया। और ये मसावात का एक पहला सिस्टम बना जो क्रिज्मेटिक लीडरशिप की पहली अपने आप में एक वाहिद निशानी है, जो जिस तरह का पहला लीडरशिप कहीं और नहीं देखा गया। ये एक लीडरशिप का टाइप है जो मैंने आपको बताई थी। ये एक ऐसी लीडरशिप है जिसको आप सिर्फ प्रोफेटिक लीडरशिप नहीं कह सकते, लेकिन इतना बड़ा डिवोटी होना, उसके साथ लीगल स्ट्रक्चर तो हैं, एंटरप्रेन्योरियल स्ट्रक्चर तो हैं, लेकिन इसको कहा जाता है कि डिवोशन। यही डिवोशन मजहब के साथ रिलेट होती है, यही डिवोशन बाज़ औक़ात आपके इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ भी होती है। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि आ, आपको एग्जाम्पल दे देते हैं धीरूभाई अंबानी की, तो उनके जो सारे थे जिन्होंने शेयर्स को पब्लिक किया, तो जब उनके बहुत सारे शेयर्स बिकना शुरू हो गए और जब बुरा वक्त आ गया तो लोगों ने तब भी शेयर होल्ड कर रखे रखे और उनकी डिवोशन का ये आलम था। और आम तौर पर डिवोशन के साथ ओबीडियंस पैदा हो जाती है फॉलोअर्स की, और अगर जब इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन डेवलप हो जाए तो इस ऑर्गेनाइजेशन का ग्रोथ बहुत बड़ा होता है, सालों साल के ऊपर मुहीत होता है। और इन ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर यकीनन क्रिज्मेटिक मामलात होते हैं, यानी अपने एम्प्लॉयज़ का ख्याल रखना, अपने लोगों का ख्याल रखना, अपने लोगों से जुड़े रहना, अपने लोगों के अगर रेसिप्रोसिटी होती है, अगर वो उनका ख्याल रख सकते हैं तो ये भी अपने ख्याल के लिए किसी भी हालत में जा सकते हैं। आपने सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला का वाक़या सुना होगा कि वो रात के वक्त गश्त किया करते थे गलियों के अंदर और देखते थे कोई गरीब भूखा तो नहीं सो रहा, तो उतना ही ख्याल उसको भी रखना पड़ता है, यानी लीडर को भी रखना पड़ता है जितना ख्याल उनकी जो फॉलोअर्स हैं वो उनका रखते हैं। सो रेसिप्रोसिटी यहाँ पर है। अब अगर हम देखते हैं तो रॉबर्ट बिस्ट्रे यहीं पर कहते हैं कि leadership and not an authority at all. तो वो ये कहते हैं कि ओबीडियंस में यहाँ पे अथॉरिटी नहीं है। अथॉरिटी तो ये है कि मैं अपना कानूनी इख्तियार इस्तेमाल करूं। जब मैं कानूनी इख्तियार इस्तेमाल करता हूँ, लेजिटिमेट इख्तियार इस्तेमाल करता हूँ, तो मैं उसके तहत आपको फियर बेस्ड अथॉरिटी इस्तेमाल करूँगा। ये याद रख लें, करिश्मा के साथ ओबीडियंस है। क्या है? करिश्मा के साथ ओबीडियंस और अथॉरिटी के साथ फियर है। बस यहां तक समझते हैं और इसके बाद हम बाकी मॉड्यूल्स की तरफ चलेंगे। Thank you very much.